आज की रेसिपी है चिली चिकन। इसके लिए आधा के जी बोनलेस चिकन को छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। एक छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, एक छोटा चम्मच लहसुन, अदरक, मिर्च, सोया सॉस, विनेगर डालेंगे। एक अंडा, एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर और तीन बड़े चम्मच मैदा डाल करके मिक्स करके इसे पंद्रह मिनट छोड़ देंगे ताकि जो चिकन है वो अच्छे से नमक और मसालों को एब्जॉर्ब कर ले। आप इसे शैलो या डीप फ्राई कुछ भी कर सकते हैं। कढ़ाई में तेल डाल करके इसे दो से तीन मिनट तक हम इसे लो मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे। कुक करते समय इसे उलट पलट ले ताकि चिकन के जो पीसेस हैं वो अच्छे से फ्राई हो जाए। चिली चिकन बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है जो कि बनाने में बहुत ही आसान है और जो घर में सामान होते हैं आप उसी से बहुत इजीली बना सकते हैं और घर पे बनाने पे भी ये बिल्कुल रेस्टोरेंट में जैसा टेस्ट आता है, वही टेस्ट आपका घर में बनाने पे भी आएगा। अब चिकन के पीसेस करीब करीब फ्राई हो गए हैं, हम इसमें से एक्स्ट्रा ऑयल निकाल देंगे। उसके बाद हम इसमें एक टेबल स्पून लहसुन, आधा टेबल स्पून अदरक, आठ से दस मिर्च डाल करके तीस सेकेंड तक मीडियम हाई फ्लेम पर इसे कुक करेंगे। फिर एक बड़ा प्याज और शिमला मिर्च डाल करके दो मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। हमें जो प्याज और शिमला मिर्च है उसे पकाना नहीं है, हमें उसे थोड़ा क्रिस्पी रखना है। अब हम इसमें डेढ़ कप पानी या फिर आपकी आवश्यकता अनुसार पानी डालेंगे और उसके बाद हम इसमें दो बड़े चम्मच चिली सॉस, दो बड़े चम्मच टमाटो केचप, दो बड़े चम्मच सोया सॉस, आधा बड़ा चम्मच विनेगर, एक छोटा चम्मच चीनी और एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें और इसमें उबाल आने दें। जब उबाल आ जाएगा तो एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर को आधा कप पानी में मिक्स करके डालेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे दो से तीन मिनट तक ताकि इसमें लम्स ना बने। उसके बाद आप इसमें नमक चख लें। अगर आपको नमक प्रॉपर लगता है तो जो हमने चिकन के पीसेस फ्राई किए हैं उसे हम इसमें डालेंगे और मिक्स करके थर्टी सेकेंड तक हम इसे कुक कर लेंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसमें धनिया पत्ती और पत्ते वाले जो प्याज होते हैं वो डालेंगे। कुछ जो Fried चिकन है वो मेरे बच्चों ने खा लिए। अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। अगर आपको पसंद हो तो आप इसमें अजीनोमोटो भी डाल सकते हैं। आप इसे नूडल्स, रोटी, चावल, नान, Fried राइस या एज अ स्नैक्स भी खा सकते हैं।